हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ sattu ka paratha, जिसे आप मॉर्निंग के नाश्ते में आसानी से बना सकते हैं। बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और काफ़ी कम टाइम में बनके रेडी हो जाता है। और इस पराठे को आप किसी चीज़ के भी साथ खा सकते हैं, चाहे वो दही हो, अचार हो या फिर चाय। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। सत्तू पराठा बनाने के लिए सबसे पहले लेना होगा सत्तू। तो सत्तू कितना लेना है? एक पराठा के लिए एक चम्मच काफ़ी होता है, उसी हिसाब से आप सत्तू को लें। अब इस सत्तू में डालेंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को आप काट के दें, काट के देने से ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। और एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, अदरक को भी हमने काट के ही लिया है। और दो चम्मच हरा धनिया, हरा धनिया आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। यदि आप बगैर प्याज लहसुन का बनाना चाहते हैं तो आप प्याज लहसुन को स्किप भी कर सकते हैं। अब इस सत्तू में डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार। अब इस सत्तू में डालेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन और काला जीरा। सत्तू में अजवाइन और काला जीरा से टेस्ट आता है। अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। सत्तू के पराठे में सबसे ज़्यादा टेस्ट आता है अचार का तेल और मसाला डालने से। वो कोई सा भी अचार का तेल आप डाल सकते हैं। अब सत्तू में थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए डालेंगे एक नींबू का जूस। खट्टा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस सत्तू में डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्ची। अब इन सारे मसाले को हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सत्तू को पहले हाथ से ही अच्छे से मसल मसल के मिक्स कर लेंगे कि सारा मसाला सत्तू में मिक्स हो जाए। अब सत्तू में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सत्तू का डो रेडी कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बहुत गीला नहीं करना है। अब देखिए इस तरह से पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे, फिर कम लगेगा तो थोड़ा सा और पानी डाल देंगे। यदि आपका अच्छा सत्तू होगा तो बहुत ज़्यादा पानी लेगा और यदि थोड़ा सा सत्तू में कुछ मिक्स होगा तो कम पानी में गीला हो जाएगा। अब ये सत्तू मिक्स हो गया है। ये सत्तू ना बहुत ज़्यादा गीला है ना बहुत ज़्यादा कड़ा है। तो चलिए अब पराठा बना लेते हैं। sattu ka paratha बनाने के लिए सबसे पहले हमें आटा गूँथना है। जैसे हम लोग नॉर्मल पराठा का आटा गूँथते हैं बस उसी तरह गूँथ लेना है। अब थोड़ा सा सूखा आटा से हल्का सा लपेट लेना है लोई को कि हाथ में चिपके नहीं। बस अब इस तरह से अंगूठे से लोई बना लेना है एकदम गोल कटोरी के शेप में। अब इसके अंदर स्टफिंग को हम फिल कर देंगे जो सत्तू का रेडी करके रखे हैं। बस इस तरह से जितना स्टफिंग इसके अंदर आएगा उतना दबा दबा के प्रेस करके फिल कर लेना है और इस तरह से ऊपर बंद कर देना है। अब ये लोई बन के रेडी हो गया। फिर से लोई के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और पराठा बेल लेंगे। सूखा आटा लगाने से पराठा बेलते टाइम बेलन में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। अब इस तरह से जितना पतला चाहिए उतना पतला आप बेल लें, लेकिन थोड़ा सा मोटा आप पराठा बेलेंगे तो आपका पराठा बहुत ही बढ़िया फूलेगा। अब देखिए हमने बेल के रेडी कर लिया है। अब पराठा सेकने के लिए एक तवा गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे।
अब पराठे को तवे में डाल के अब पराठे को मीडियम फ्लेम में सेक लेंगे। अब देखिए थोड़ा सा एक साइड पराठा सिक गया है, अब दूसरे साइड भी पलट लेंगे। जब दोनों साइड थोड़ा थोड़ा सिक जाएगा पराठा, उसके बाद ही आप तेल या घी डालें। अब दोनों साइड थोड़ा थोड़ा पराठा सिक गया है, अब इसके ऊपर घी लगाएंगे और घी लगा के पराठे को सेक लेंगे। अब दोनों साइड पराठा अच्छे से सिक गया, आप देख सकते हैं एकदम गोल्डन होके सिका है। आप इस पराठे को ठंडे में भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है और एकदम सॉफ्ट रहता है पराठा। अब इस पराठे को हम निकाल लेते हैं। अब इसी तरह हम बाकी का भी पराठा सेक लेंगे। अब हमने सारे पराठे को सेक के रख लिया। आप इस पराठे के साथ दही, अचार किसी के साथ भी खा सकते हैं। अब मैं आपको एक पराठा रफली तोड़ के दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है और पूरा आप देख सकते हैं किस तरह से स्टफिंग पूरे में फैला हुआ है। इतना ज़्यादा ये सॉफ्ट बनता है पराठा कि ठंडे में भी अच्छा लगता है खाने में। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।